हाई फ्रेंड्स मैं कुसूम जे सार होमेड रेसिपी में आप सबका स्वागत है और आज मैं आप से सेयर कर रही हूं डाल रेसिपी और आप भी सोचोगे ना डाल तो हमने कई बार खाई यह कई तरीके की देखिए बट हमारे घर में बनती ही बनती है तो डाल की क्या रेसिप इसका इसमें स्वाद आएगा बट आपको दिखेगा कुछ भी नहीं इसके अंदर और फ्रेंड्स अगर आप सबको यह मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लिजे वेल आइक आधी मैंने चिलिके की मूंग डाल लिए तो एक बाव लिया और उसमें मैंने सारे डाल दी है और डेड़ ग्रास पानी इसमें डालकर एक घंटे बीगने देते हैं और एक बड़ा साइज का मैंने टमाटर लिया है आठ से दस लसून की कलिया एक हरी मिर्ची और छोटा से टुकड़ा अधरक का लिया है तो सबसे पहले मैंने छोटा वाला जार लिया मिक्सी जार का तो इसमें सारी चीजे डाल लेते हैं जैसे टमाटर लसून अधरक हरी मिर् ग्राइंट और यह देखिए फ्रेंड्स मैंने बहुती अच्छे से इसे ग्राइंट कर लिया है यह देखिए न तो डाल देखिए हमारी अच्छे सी भीग चुकी है तो अब अच्छे से इसे दो से तीन पानी से अच्छे से वोश करेंगे ताकि जो हरी डाल का जो छिलका था थोड़ा भोत बूर निकल जाए थोड़ा रहने दीजिए एक भगोने को मैंने गेस पर रख दिया फ्लेम को ओन कर दिया है तो मैंने ये लगबग डेड़ कटोरी डाल ली है तो उसी हिसाब से मैंने तीन गिलास भरकर पानी लिया है बड़े वाला गिलास और साथ में मैंने डाला है एक चमच लाल मिर्च और एक चमच नमक और एक चमच धनिया पावडर और आदा चमच हल्दी पावडर एक साथ ही डाल देते हैं पानी थोड़ा सा गरम हो गया था और जो हमने टमाटर हरी मिर्ची लसुन जो बगएरा पीसे थे वो सारा भी इसमें डाल दिया और एक चमच भरकर मने देशी गी डाला आप यहां ओल भी डाल सकते हो और अच्छा सा बोईल आ गया है तो जो डाल अच्छे से धुई थी वो इसमें डाल देते हैं तो अब ढ़कन लगा देते हैं और ढ़कन को आधा ही बंद करेंगे ताकि डाल बोईल होते समय बाहर ना जाए और एकड़ों मीडियम फ्लेम बे कर देते हैं और 15 मिट अच्छे से बोईल हो चुकी है तो अब एक विसकर लिया और उससे अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं ताकि अच्छे से डाल मिक्स हो जाए थोड़ा सा घूट जाए और अब अच्छे से हो गई है तो मैंने फ्लेम को ओफ कर दिया और एक निम्बू लिया है तो पूरे निम्बू का रस डालेंगे इसके अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है निम्बू से तो अब लगा देते हैं तड़का तो आदा चमच भरकर मैंने रिफाइंड ओयल लिया आप यहां पर सरसो ओयल भी ले सकते हो तो अच्छा सा गरम कर लेते हैं और ओयल अच्छे से गरम हो चुका है तो अब डाल देते हैं एक चमच भरके डाला टी स्पून मै मैंने एक लाल मिर्च को डाला है और अब थोड़ी सी मैंने केच की हिंग लिए इसका टेस्ट भूती जबर्जस्त आता है अच्छी आती है यह और फटा-फट लगा देते हैं तड़का और फ्रेंड्स कम से कम से पांच मिट धक कर रखेंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए एक खुशबू डाल में और पांच मिन्ट हो चुकी है तो देखिए फ्रेंड्स वाव वह इतनी जबर्जस्त खुशबू आ रही है और टेस्ट देखिए आप इस तरीके से एक बार बना कर देखिए और साथ में डाल दीजी इसमें थोड़ी सी कस्तूरी में थी तो मैं क्य बता हूँ आपको जबर्जस्त टेस्ट आएगा तो आपने पूरी रेसिपी देखिए कितनी इजी है ना और कितनी टेस्टी बनिए तो आप जरूर तो आप एक बड़ जरूर ट्राइ कीजिए आप बना कर देखिए और फिर मुझे कमेंट करके बताईए कैसी बनी है और फ यह बहुत ही जबर्जस्त टेस्ट आपको घर का ही याद दिला देगी इतनी जबर्जस्त टेस्पी है तो अगर आप सबको थोड़ी सी भी रेसिपी पसंद आती है और मेरी मेहनत दिखती हो ना थोड़ी सी भी तो प्लीज सेयर कर दिजिए थेंक्यू सो मैच